नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुंडली विश्लेषण। आज हम एक कुंडली विश्लेषण करेंगे एक वृश्चिक लगन की कुंडली की। मेरे पास एक सज्जन ने कुंडली विश्लेषण के लिए मुझसे संपर्क किया था और जब मैंने उनकी प्रिडिक्शन कर दी तो उनका ये कहना था कि मैं उनकी कुंडली जो है एक बार पूरा चार्ट सहित बना के बताऊँ कि मेरी कुंडली में, उनकी कुंडली में कौन सा ग्रह कहाँ बैठा है, कौन सा ग्रह पॉजिटिव है, कौन सा ग्रह नेगेटिव है। इसलिए मैंने सोचा कि मैं क्यों ना कुंडली विश्लेषण करके आपको दिखाऊं कि आपके सम्मुख है वृश्चिक लगन की कुंडली है, इसमें ग्रहों की जो स्थिति है उसमें जातक को अभी तक क्या लाभ मिला है, क्या लाभ नहीं मिला है और लाभ मिलने में देरी क्यों हो रही है, इन सभी बातों का विचार हम इस कुंडली में करेंगे। आपके सम्मुख है वृश्चिक लगन की कुंडली है, लगन में आठ नंबर की राशि है जिसका स्वामी बनता है मंगल। वृश्चिक लगन में सूर्य बैठे हैं, बुध बैठे हैं, चतुर्थ भाव में कुंभ राशि के चंद्रमा है, पंचम भाव में मीन के केतु हैं, अष्टम में गुरु है मिथुन राशि के जो वक्री अवस्था में है, नीच राशि के मंगल लग्नेश भाग्य भाव में विराजमान है और दशम भाव में सिंह राशि के सूर्य हैं और एकादश भाव में कन्या राशि के राहु हैं और द्वादश भाव में शुक्र हैं। इस ग्रह गोचर ने जातक को क्या दिया, इससे पहले हम कुंडली की एक छोटी सी रीडिंग कर ले कि कुंडली संकेत क्या क्या दे रही है, फिर देखेंगे जातक को मिला क्या। सबसे पहले देखिए कुंडली का लग्नेश कहाँ बैठा है। कुंडली के लगन का स्वामी, लगन में आती है वृश्चिक राशि जिसके स्वामी बनते हैं मंगल। मंगल बैठा है भाग्य भाव में। लग्नेश जब भाग्य भाव में बैठा होता है तो जातक होता है भाग्यशाली। ऐसे जातक के जन्म के साथ ही माता पिता को बहुत अधिक लाभ होता है, पिता की स्थिति में बहुत सुधार होता है। जातक भाग्यशाली होता है, धार्मिक प्रवृत्ति का होता है, जीवन में सुख सुविधा की कभी कमी नहीं रहती, धन की कमी नहीं रहती और ऐसे जातक को अपनी पैतृक संपत्ति का सुख हमेशा मिलता है। पैतृक संपत्ति का सुख हमेशा मिलेगा उसे। दूसरा ग्रह हम देखें, दूसरा भाव देखें, धनेश। धनेश जाके बैठा है अष्टम भाव में। धनेश का अष्टम भाव में बैठना दो बातें बताता है। पहला तो धनेश अष्टम भाव में बैठा है तो अष्टम भाव से संबंधित लाभ देगा। अष्टम भाव में या तो आपको वसीयत का लाभ मिलेगा या आपने कभी कोई बीमा वगैरह कराया होगा उसका लाभ देगा। तो ये तो हुआ कि धनेश का अष्टम में बैठना। पर ये धनेश का अष्टम में बैठना एक बात और है कि धनेश जब अष्टम में चला जाता है तो धनहीन योग की भी सृष्टि करता है। धनहीन योग सृष्टि का मतलब है कि क्योंकि ये कुंडली के गड्ढे हैं, छठा, आठवां, बारहवां, और कुंडली के धन भाव का स्वामी अष्टम में चला गया, तो ऐसी स्थिति में जातक के पास पैसा तो आएगा पर पैसा कभी इकट्ठा नहीं होगा और हमेशा उसको धन की कमी रहेगी। इसके अलावा हम देखते हैं कि उसका तृतीयेश कहाँ है। तृतीयेश तृतीय भाव में मकर राशि आती है जिसका स्वामी शनि दशम भाव में बैठा हुआ है सिंह राशि में। इसका मतलब यह है कि जातक अगर कोई काम करेगा जिसमें यात्राएं हैं तो यातक, यात्रा से जातक को बहुत लाभ होगा।
चतुर्थ भाव में कुंभ राशि आती है, जिसका स्वामी शनि है, वो दशम भाव में बैठा है। चतुर्थ भाव है जनता का भाव। जनता के भाव का स्वामी दशम भाव में बैठा है। इसका मतलब ये जातक अगर राजनीति में गया तो निश्चित रूप से सफल होगा। ये राजनीति में सफलता का योग है। पंचम भाव का स्वामी गुरु अष्टम में बैठा है, यानी पंचमेश अष्टम में बैठा है। इसका मतलब ये है कि इस, इस जातक की पढ़ाई में भी बाधा आई होगी, कुछ ना कुछ व्यवधान हुआ होगा, कोई डिग्री प्राप्त करने में कठिनाई हुई होगी। साथ ही इसको अपनी संतान के संबंध में कोई ना कोई कष्ट रहेगा। संतान हो भी जाएगी लेकिन उसके संबंध में कोई ना कोई चिंता इसको रहेगी संतान से संबंधित। षष्ठेश नवस, छठे भाव का स्वामी अगर भाग्य भाव में चला जाए तो जातक का मामा बड़ा भाग्यशाली होता है। जातक का मामा बड़ा भाग्यशाली होता है, इसलिए जातक को अपने हिप ज्वाइंट जो होते हैं, कूल्हे की हड्डी का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, उसमें कभी कोई प्रॉब्लम हो सकती है। जातक का सप्तमेश, सप्तम भाव में शुक्र की राशि है, सप्तमेश द्वादश भाव में गया हुआ है, अपनी तुला राशि में विराजमान है। इसका बात का संकेत है कि जातक अगर विदेश यात्राएं करता है बहुत अधिक लाभ होगा, जीवन साथी का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, जीवन साथी जातक के लिए सुख सुविधा की वृद्धि करेगा। जातक का अष्टमेश यानी अष्टम भाव का स्वामी बुध लगन में है। इस बात का संकेत है कि जातक को अपनी हेल्थ का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अष्टमेश का लगन में जाना एक तो काम में बाधाएं डालता है कि जातक कोई काम कर रहा है अचानक कोई बाधा आ गई, कोई भी काम बिना बाधा के पूरा नहीं करता। दूसरा हेल्थ के संबंध में कोई ना कोई प्रॉब्लम देता है। नववेश चतुर्थस्थ, नवम भाव में कर्क राशि आती है, उसका स्वामी चतुर्थ भाव में गया हुआ है। यह इस बात का संकेत है कि भाग्येश केंद्र में बैठा है, इसलिए जातक को जीवन में सभी सुख सुविधाएं मिलेंगी। दशमेश सूर्य लगन में विराजमान है, जीवन में मान सम्मान यश सब मिलेगा जातक को। और इसके अलावा आप देखिए कि लाभेश, लाभेश भी लगन में विराजमान है, जो इस बात का संकेत है कि जातक को जीवन में धन आता रहेगा, धन की कभी कमी नहीं होगी। और द्वादश भाव का शुक्र द्वादश भाव में अपनी स्वराशि का बैठा है कि जो जीवन में सुख वैभव संपन्नता की गारंटी दे रहा है कि जातक की लाइफ बड़ी लग्जरी लाइफ जिएगा, लाइफ में छोटी मोटी चीजें नहीं, काफी हाई फाई चीजें इस्तेमाल करेगा। हम ग्रहों की स्थिति देखें तो सूर्य लगन में विराजमान है। सूर्य जब लगन में विराजमान होता है तो बालों की बाल सर पे बाल उड़ा देता है, बालों की मात्रा कम कर देता है, आदमी का क्रोध बढ़ा देता है। और साथ ही धन भाव से बारहवें घर में सूर्य होने से अगर जातक विदेश यात्रा करेगा तो उसे लाभ होगा। चंद्रमा चतुर्थ भाव में विराजमान है, ऐसा जातक जनता में बहुत जल्दी लोकप्रिय होता है, जनता बड़ी तेजी से उसका उसको स्वीकार करती है और ऐसा जातक राजनीति में जाता है तो चमकता है। बुध लगन में है, जातक हँसी मजाक करना पसंद करता होगा और बुद्धिमान होगा, कई विविध विषय विविध प्रकार के विषयों का ज्ञाता भी होगा। शुक्र द्वादश भाव में बैठा है, धन संपदा का कारक द्वादश भाव में, जो शुक्र द्वादश भाव का कारक ग्रह है द्वादश भाव में बैठा है, जातक के जीवन में सुख सुविधा की कभी कमी नहीं रहेगी। राहु एकादश भाव में बैठा है, जीवन में हमेशा कहीं ना कहीं से धन आता रहेगा, जातक की उम्र भी अच्छी होगी। शनि दशम भाव में सिंह राशि का विद्यमान है, जीवन में मान सम्मान व प्रतिष्ठा मिलेगी।
केतु पंचम भाव में विद्यमान है, जो इस बात से संबंध कर रहा है कि जातक को अपनी संतान से कष्ट मिलेगा या जातक की संतान कुछ कष्ट में रहेगी और जातक को पेट संबंधी कष्ट हो सकता है। गुरु गुरु अष्टम में चले गए तो ये बात तय है कि जातक की जो मृत्यु के समय बिल्कुल शांत स्थिति में मृत्यु होगी, जातक को मृत्यु के समय कोई कष्ट नहीं होगा, लेकिन जातक को शुगर संबंधी प्रॉब्लम हो सकती है, डायबिटीज का ध्यान रखना पड़ेगा। इसके अलावा एक ध्यान रखने की बात और है कि शुरू या वक्री ग्रह है, गुरु या वक्री ग्रह के होकर अष्टम में बैठे हैं और जब वक्री ग्रह अष्टम में बैठा होता है तो अचानक धनहानि का योग बनता है, इसलिए जातक को व्यापार में सावधानी रखनी चाहिए, अचानक ही कोई बड़ी धनहानि हो सकती है। तो ये, और इसके अलावा कुंडली में एक योग और है लॉटरी से धन आने का। कैसे कि अष्टम में तो गुरु बैठा है और लगन में सूर्य बैठा है, ऐसी स्थिति में जातक को अचानक ही कोई लॉटरी लग सकती है जिसमें कोई धन मिल सकता है या कोई गड़ा हुआ खजाना या ऐसी स्थिति में कोई पैसा मिल सकता है जिसकी उसने कभी कल्पना नहीं की हो, पर वो पैसा उसके पास आ सकता है। तो कुंडली की मैंने आपको रीडिंग बताई कि कुंडली इस बात का संकेत दे रही है कि जातक की जिंदगी में सब कुछ है। अब इस जातक ने जब मुझे मुझसे कांटेक्ट किया, ये जातक 1977 बॉर्न है, यानी जातक का बयालीसवां वर्ष हो गया पूरा। 43 इयर्स में जातक चल रहा है और जातक का प्रश्न यह है कि जीवन में सेटल नहीं हुआ। जीवन में सेटल ना होने का रीजन देखें कि क्या हुआ। जातक का लगन है 27 डिग्री का, यानी जातक का जन्म तीसरे देशकाल में हुआ है। हर कुंडली में तीन देशकाल होते हैं, एक जीरो से दस डिग्री, एक दस से बीस डिग्री और बीस से तीस डिग्री। जब किसी जातक का जन्म जन्म तीसरे देशकाल में होता है तो जिंदगी काफी लेट हो जाती है और जीवन में जो प्रोग्रेस करने की घटनाएं हैं वो काफी देरी से होती है, जीवन में काफी काम देरी से होते हैं। दूसरा, जातक का चंद्र नक्षत्र है शतभिषा, शतभिषा नक्षत्र है राहु का। राहु भी खुद बयालीसवें वर्ष के बाद काम कराता है। राहु बहुत धीमी गति का, राहु का भी डेढ़ साल का चक्र होता है और राहु धीमी गति से काम कराता है, पर राहु काम बड़े कराता है और राहु जो है जातक को महत्वाकांक्षी बनाता है और जातक महत्वाकांक्षी है। अब पॉजिटिव चीजें अगर हम कुंडली की देखें तो सूर्य के भगीरथ चक्र में स्थित, मेरा यह मानना है कि कुंडली में दो प्रकार के चक्र होते हैं, एक सूर्य का होता है, एक चंद्रमा का चक्र होता है। जो सूर्य का चक्र होता है उसमें राशि आती है पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। अगर आपकी कुंडली के अधिकतर ग्रह पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस में बैठे होते हैं तो यह बात तय है कि आप जीवन में सफल होगी, आपका पराक्रम बड़ा चढ़ा रहेगा, आप में पहल करने की क्षमता होगी, आप एक महत्वाकांक्षी भी होगे और जीवन में ऐसा वक्त आएगा कि आपको सत्ता का सुख मिलेगा। यही हुआ है जातक के साथ कि सिंह राशि में शनि है, कन्या राशि में राहु है, तुला राशि में शुक्र है और वृश्चिक राशि में सूर्य व बुध है, इसलिए जातक जीवन में सफल होगा।
और जातक का जन्म जो है तीसरे देशकाण का है, यानी कर्क देशकाण का जन्म है, जो इस बात को बताता है कि जातक के जीवन में कुछ नेगेटिविटी है। एक तो जातक किसी प्रकार का हस्तक्षेप पसंद नहीं करता और साथ ही कर्क लगन का देशकाण होने से कारण अगर जातक की लाइफ में कुछ कंटिन्यूटी नहीं है, अनियमितता सी है जीवन में, कभी कुछ होगा कभी कुछ होगा, यानी किसी भी काम को जातक रेगुलर नहीं करता और जरा सी कोई विपरीत स्थिति आती है तो जातक बेचैन व हताश हो जाता है। क्यों? चौथा भाव देखिए, चौथे भाव में चंद्रमा विद्यमान है और उसके ऊपर शनि की दृष्टि है। शनि की दृष्टि होने से जातक का चंद्रमा कमजोर हो जाता है, जातक का मनोबल एकदम नीचे गिर जाता है और हौसला जातक छोड़ देता है। अब हम देखें कि जीवन में ये जातक उतनी प्रगति क्यों नहीं कर पाया। पहला तो उसका था कि तीसरे दशकाण में जन्म हुआ जिसके काम की गति धीमी। दूसरा था कि जातक का स्थिर लगन है और स्थिर लगन में ही स्थिर राशि में ही मैक्सिमम ग्रह बैठे हैं। स्थिर राशि में सूर्य बुध बैठे हैं, स्थिर राशि में चंद्रमा बैठा है और स्थिर राशि में शनि बैठा है। यानी जातक की लगन कुंडली भी स्थिर लगन की है, जातक की सूर्य कुंडली भी स्थिर लगन की है और जातक की चंद्र कुंडली भी स्थिर लगन की है। यानी जातक के तीनों लगन स्थिर लगन के हैं, इसलिए जातक को जिंदगी में काम होंगे, परमानेंट होंगे, पर काम देरी से होंगे। क्योंकि अगर कुंडली में सूर्य, चंद्र या लगन आपका चर राशि में होता है, अगर तीनों ही चर राशि में होते हैं तो जीवन में बहुत तेजी से गति होती है। और कोई दो चर राशि में होते हैं तो भी गति अच्छी होती है, और एक चर में, एक द्विस्वभाव में और एक स्थिर में होता है तो गति बीच बीच की होती है। तो इस प्रकार हमें पता लगता है कि हमारे लगन किस इस राशि में बैठे हैं। तो आप देखिए कि इसकी कुंडली में शनि, बुध, सूर्य, चंद्र जैसे चारों बड़े ग्रह जो हैं वो आपके स्थिर राशि में आ गए। इस और अगर हम चर राशि में तो देखें तो दो ही मेन ग्रह आते हैं, एक तो मंगल आता है और एक द्वादश भाव में शुक्र आता है। इसलिए जातक को जीवन में लेट सेटलमेंट मिल रही है, पर ये जातक निश्चित रूप से सफलता पाएगा। जीवन के अगर इसके महत्वपूर्ण वर्ष की बात करें तो सत्ताईसवां वर्ष, अड़तीसवां वर्ष व सैंतालीसवां वर्ष ऐसे हैं कि जीवन में सफलता मिलेगी। जातक के जीवन की इस समय दशा चल रही है बुध की, और बुध में शुक्र चल रहा है। जातक को मैंने सलाह दी है कि वो उसे बुध में शुक्र में उसको विदेश जाना चाहिए, क्योंकि कुंडली में जब शनि दशम भाव में विराजमान हो और शुक्र द्वादश में हो तो इस बात का संकेत है कि जातक को विदेश में सफलता मिलेगी और विदेश से उसको निश्चित रूप से धन लाभ होगा। इसलिए मैंने जातक को विदेश जाने की सलाह दी है और इस बात की भी सलाह दी है कि उसका प्रश्न था कि मेरा वृश्चिक लगन का जातक हूँ, मेरा 24 जनवरी से समय कैसा है, तो 24 जनवरी से समय बहुत अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे तीसरे भाव में शनि आ जाएंगे मकर राशि के, जो वृश्चिक लगन वालों के तीसरे भाव में आने के कारण उनको लाभ देंगे ढाई वर्ष तक। शनि यहाँ बहुत अधिक लाभ देंगे। इस बात की मैंने जातक को सलाह दी है। इस प्रकार हमने देखा कि कुंडली काफी अच्छा संकेत दे दिया है कि जातक को लाइफ में, जीवन में काफी कुछ मिलेगा, लेकिन लेट हो गया क्योंकि जातक का जन्म तीसरे देशकांड का था और जातक का लगन, चंद्र लगन और सूर्य लगन तीनों जो है स्थिर राशि में विद्यमान थे और चर राशि में सिर्फ दो मेन ग्रह विद्यमान थे, शुक्र व मंगल। इसलिए जीवन में सभी काम जातक के लेट हो रहे हैं। काम होंगे, निश्चित तौर पे होंगे, क्योंकि जातक के काफी अच्छे ग्रह पांच, छह, सात, आठ में बैठे हैं, पर काम देरी से होंगे, इसलिए लाइफ देर से सेटलमेंट हो रही है।
इसके साथ ही दर्शकों, मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आप में से कोई दर्शक अपनी कुंडली विश्लेषण कराना चाहता है मुझसे, तो अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे है, मैं उसकी कुंडली का विश्लेषण करके उसका भी वीडियो बनाऊंगी। मैं चाहती हूं जिससे आपके मन में बात रहती है कि हमारा काम क्यों नहीं हो रहा, मैं डिटेल से मैं आपके सामने बताऊं कि आपकी कुंडली में ग्रहों की क्या स्थिति हुई जो आपको लाइफ में सफलता नहीं मिल पाई। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।